नमस्कार वच्चों मैं प्राध्यापक डाक्टर परमेश्वर सवडे आज हम बारावी कक्षा के पार्ट नंबर छे पापा के चार हतियार कनायलाल मिस्र प्रभाकर द्वारा लिखीत इस निभंद के बारे में हम जानगारी लेने वाले हैं लेखक का परिचे कनायलाल मिस्र जी का जन्म 26 सितंबर 1906 को उत्तर प्रदेश के देवबंद गाउं में हुआ आप हिंदी के कथानत, कथाकार, निभंदकार, पत्रकार तथा स्वातंद्र सेनानी थें आप देखिए, ये जे कनायलाल मिस्र है, ये बहु वीधा प्रतिभाशाली कवी है और उन्होंने हरे एक शत्र में अच्छा कारी किया है, वह कथाकार भी है, कथा लिखते है अच्छी तरह से उनकी कथा प्रसिद्ध हो चुकी है, ऐसे वह कथाकार है और निभंदकार भी है, अच्छी तरह से उन्होंने निभंद लिखे है बहुत अच्छी तरह से वह निभंद भी रसना करते है पत्रकार है, हमें पता है, आज वरतमान में पत्रकार एक अहम भुमी का निभाते है हमारे लोक्षाई के जो चार आधार संब है, उनमें से एक होता है पत्रकारिता और ये पत्रकार भी रहे चुके है तता स्वतंत्र सेनानी थे, और वह स्वतंत्र सेनानी थे क्योंकि उनका जन्म 1906 को हुआ है और तब हम आजाद नहीं थे भारत कब स्वातंद्र हुआ उनकी उम्र तक्रिबन उनकी उम्र उस समय 40-45 के दर्म्यान थी और वह स्वातंद्र सेनानी थे उन्होंने सेना में भाग कर हिंदुस्तान को आजाद करने का भरसक प्रयास उन्होंने किया था यूसलिए वह स्वतंद्र सेनानी थे आपने पत्रकारिता में स्वतंद्राता के सोर को उच्चा उठाया तो सबी घटनाओ का अच्छी तरह से हम पर प्रभाव होता है मर पत्रकारिता दो तरह से होती है कभी कबार पत्रकार सच्ची जानकारी जनता तक नहीं देते है हो सकता है उसके पीछे कोई वजय हो सकती है उसमें दो वजय हो सकती है एक तो यहां कि जो पत्रकार जहां पर काम करता है उनका दबा होता है दुसरी चीज यह होती है कि कुछ पत्रकार जो रहते हैं वह किसी की सुनते नहीं है जो उन्हें अच्छा लगा वो जनता के सामने प्रस्तुत करते हैं मर कुछ पत्रकार जो होते हैं सच्चाई जनता के सामने प्रस्तुत नहीं करते हैं पत्रकार की ये निर्विर्टा होना चाहिए कि जो भी हुआ है वो सच्चाई के सामने सभी जनता के सामने प्रस्तुत करना चाहिए मगर आज हम वर्तमान में देखते हैं पत्रकारिता वैसा क्षत्र नहीं रहा है आज ऐसा होता है जैसे कहावत है जिसकी लाटी उसकी भैस वर्तमान में पत्रकारिता वैसी हो रही है जिसका शाशन होता है उसी के पत्रकारिता कुछ लोग पत्रकारिता उनकी चाटोकारी करते है चाटोकारी का मतलब जे गुजरी करते है और इसलिए सच्ची जानकारी जनता तब नहीं पोचती है मगर ये कनायलाल प्रवाकर मिस्र है वह सच्चाई प्रस्तूत करने वाले एक स्वतंत्र निर्विड पत्रकार थे और इसलिए उन्होंने स्वतंत्रता के सोर को उचा उठाया स्वतंत्रता के सोर को मतलब आजादी के लिए उन्होंने भर्सक प्रयास किया है हम अंग्रोजों की गुलाम थे लगवक अंग्रोजों ने हम पर देड़ सवर्ष्य राज्य किया है और इस आजादी को उचा उठाने का काम हमारे जो कनालाल प्रबाकर मिस्र है उन्होंने किया है एक तो वो स्वतंत्र सेनानी थे दुसरे पत्रकार थे और निभंदकार थे कथाकार थे और सबी दुष्टियों से एक अच्छे व्यक्तित्व वाले ये हमारे कथाकार थे और इसी लिए उन्होंने पहली शर्त ये थी कि उन्होंने स्वतंत्रता की आवाज उठाई सब लोगों को इकटा किया और हमारे को आजादी दिलाने के लिए उन्होंने प्रयास किया है और बहुत अच्छा कारे उन्होंने वहाँ पर किया है आपने साहित्य और पत्रकारिता के व्यक्ति और समाज के साथ जोड़ने का प्रयास किया है कि उन्होंने और अच्छा कारे किया है कि साहित्य एकांगी नहीं रखा साहित्य क्या है समाज में जो भी घटित हो जाता है उसका प्रतिविम हमें साहित्य में दिखाई देता है और इसलिए साहित्य को और प्रफलित करने का कारिय कनायलाल जी ने किया है पत्रकारिता को व्यक्ति तक सीमित नहीं रखा बलकि समाज को जोडने का कारिये उन्होंने इसके माध्यम से किया है कभी हमें बताते हैं कि साहित्ते पत्रकारिता को व्यक्ति और समाज के साथ जोडने का प्रयास किया है कि हमें बताते हैं एक कनायलाल जी कि सहित्ते पत्रकारिता के साथ साथ व्यक्तिय और समाज को जोड़ने का बहुत बड़ा माध्यम है वो किस तरह से कभी गवर हो सकता है कोई व्यक्ति है जब अकेला रहता है तो उसके मन में कही तरह के विचार आते हैं और जब मनुष्य हमारे मन में जो चल रहा है किसी और को अगर वो बात बताते हैं तो उसका जो भी होती है चिंता हो समश्या हो जो भी उसका हम हल कर सकते हैं उसे सुल्जाने का प्रयास कर सकते हैं और इसी तरह उन्होंने व्यक्ति और समाज को साहित्य के साथ जोड़ने का कार्य किया है। और समाज को साथ में रगकर समाज में जीते हुए हमारा वेक फर्ज होता है कि समाज को अच्छी रहा पर चलने का कार्य बताए। पहना एक लकड़ी रही तो हम उसे आसानी से तोड़ सकते हैं। अगर लकड़ियों का बरासा इसा अगर लकड़िया जादा रही इकटा रही हम उसे तोड़ नहीं सकते। उसी तरह हमें प्रभाकरजी बताते हैं कि समाज के साथ में रहकर हम अच्छी उन्नती कर सकते हैं। इसलिए अकेला न रहकर समाज को साथ लेकर चलना चाहिए। उससे हमारी वद्धी होती है। हमारे समाज में अच्छी तरह से रहने के वज़े से हमारा जो भी कार्य है वो सपल बनता है। आप भारत सरकार द्वारा पदमस्री सर्मान से युगोशित हैं। इतना ही नहीं तो भारत सरकार की द्वारा जो बड़े-बड़े प्रोषकार दिये जाते हैं। जैसे सहित्यक्षत्र में काम करने वाले जो अच्छे लोग रहते हैं, असाधार लोग रहते हैं। उन्हें ज्ञान पदमस्री प्रोषकार दिया जाता है। ऐसे बहुत सारे पुरोस्कार हैं जिनमें से भारत सरकार द्वारा इने पदमस्त्री पुरोस्कार भी सम्मारित हुआ हैं और एक महान कार्य करने वाले के लिए सरकार के और से ऐसी पुरोस्कार दिये जाते हैं और पुरसकार दिने के पीछे यही एक मकसद रहता है कि इन लोगोंने अच्छी तरह शावर कार्य करना चाहिए, समाज की उन्नती के लिए अपने हाथ बटाना चाहिए, इसलिए भारत सरकार की आउर से इस तरह के पुरसकार देने की प्रता अंपरंपार च्यारी है, जो की इने पदमस्री पुरसकार मिला है, आपकी भाषा सहज सरल और महावरेदार है, यह जो प्रवाकर्जी है, इनकी भाषा सहज सरल और महावरेदार है, और हिंदी इस तरह की भाषा है, बहुत मिठी भाषा है, हर एक के समझ में आसानी से आ जाती है, और इसी तरह की भाषा क इस्तिमाल इनोंने आपने साहित्य में किया है, इनकी भाषा सहज सरल और मुहावरेदार है, जो कत्य को दृश्यमान और सजीव बना देती है, जो कि साहित्य का कत्य होता है, उसे दृश्यमान और सजीव बना देती है, उसमें जान भर दी जाती है, ये इस तरह का उनका साहि इत्य होता है और उन्होंने यूही इसी वजेर से हमारे भारत के सभी जनता के समझ में आ जाए इसलिए उन्होंने अईसी भाषा का इस्तिमाल किया है जो की सहज है जो आव हिंदी बोली जाती है सरलता से बोली जाती है और उसमें चिटकुले मुहावरेदार भी होती है और इस जो कत्ते रहता है साहित्य में क्या बताने की कोशिश की है उसी को उन्होंने सजिव तता दृश्यमान बना दिय जो भी कहिना है ऐसा सजीव लगना चाहिए इस तरह का उन्होंने अपने साहित्य में क्रैस्ट किया है तत्सम शब्द का प्रयोग भारतिय चिंतन मनन को अधीग प्रभावी बनाता है कि तत्सम शब्द जो संस्कृत से आये है उसे जैसे कि वह इसे रखते हुए आपने हैं वह चाहिए फिर एंगरेजी हो मराटी हो उर्दू फार्शी ऐसे में से कहीं सारे शब्द हिंदी ने अपनाए है जो अच्छे लगे उसे हरेख आपनाते हैं उसी तरह हिंदी ने भी बहुत सारे भाषाओ के शब्द हमारे हिंदी में सम्मिलित किये है और इसलिए हिंदी दीन दुनी रात चवगुनी ऐसी उन्नती कर रही है जो की भाषा सम्रुद्ध बनती जा रही है हमें पता है कि आज भी वर्तमान में हमारे हिंदी विश्व में नंबर दो की भाषा है इतने जानते हैं लिखते ह आपका निधन 1955 में हुआ आर ये जो हमारे प्रभाकरजी है इनका निधन 1945 में हुआ है अब इनकी प्रमकृतिया कोण-कोण सी है ये भी हम एक बार देख लेंगे धर्ति के फूल ये इनका कहानी संग्र है जिन्दगी मुस्कुराई बाजे पायलिया के घुंगरो जिन्दगी लह लाई महके आंगल चेखे द्वार ये इनके निवन्द संग्र है दीपजले शंक बाजे माटी हो गई सोना संस्मरन यों रेखा चित्र आदी है अब विधा का परीचे निवन्द का आर्ट है विचारों को भाशा में व्योस्तित रूप से बांधना अब ये पाप के चार हत्यार इनका निवन्द है और निभंदकार्थ क्या होता है कि विचारों को भाषा में व्योस्तित रूप से बांधना जो हमारे विचार आते हैं तरह तरह को उसे व्योस्तित रूप से निभंद में बांधना उसे निभंद कहा जाता है हिंदी साहित्य शास्त्र में निभंद को गद्य की कसोटी माना है हमारा जो हिंदी साहित्य है इसमें निभंद को गद्य की कसोटी माना गया है क्योंकि निभंद लिखना हर एक के बस की बात नहीं होती है जो कोई बिरले लोक होते हैं वही निभंद अच्छी तरह से उसकी रचना कर सकते हैं निभंद विधा में जो पारंगत है वो गद्य की अन्य विधाओ को सहस्ता से लिख सकता है हमें प्रवाकरजी बताते है जो निभंद विधा में पारंगत है वो गद्य की अन्य विधाओं को सहस्ता से लिख सकता है कि जो निभन्द लिखता है वो कविता कर सकता है, संस्परन कर सकता है, यानि रेखाचित्र लिख सकता है, कहानी लिख सकता है, कोई कथा भी लिख सकता है जो निभंद में पारंगत होता है वो साइते के हर एक विदा को अच्छी तरह से लिख सकता है कहानी लिख सकता है ये हमें प्रवाकरजी बताते हैं निभंद विदा में वैचारिक्ता का अधिक मत्व होता है उन्होंने बताया है कि निभंद विदा में वैचारिक्ता का अध अधिक मत होता है तथा विश्यों को प्रकरता से पाठों के संमुक रखने की सामर्त होती है कि उन्होंने बताया है कि जो निबंद लिखते हैं उनमें वैचारिकता अधिक होती है और विश्यों को प्रकरता से पाठों के संमुक रखने का सामर्त होता है कि हमें वो बताते हैं कि जिनकी पढ़ने की, कुछ लिखने की जो क्षमता होती है, वो वैचारिक दुष्टिकों से जादा आ जाती है, प्रघल्व बन जाती है, तो इसलिए तरह तरह के जो किताबे होते हैं, चाहे निवंदलेकन होता है, गद्दे होता है, पद्दे होता है, कविता होती है, जो भी होता है वह पढ़ना चाहिए उससे मनुष्य को मन में बहुत अच्छे प्रवाब होते हैं अब पाठ का परिज्चे प्रतेक यूग में विचारों को दार्शनिकों संतों महाप्रूशों ने पाप अपराद दुष्कर्मों से मानो जाती को मुक्ति दिलाने का प्रयास किया परंतों विडंबना यह कि आज भी विश्व में अन्याय अत्याचार ब्राष्टाचार पाप और दुष्कर्मों का बोल बाला है और मनुष्य को जाने अंजाने इनी का समर्थन बना हुआ है आप देखिए हमें प्रभाकरजी इस बार दिबंद की माध्यम से क्या बताना चाहते हैं कि प्रतेग यूग याने एक सो साल का यूग होता है कि प्रतेग यूग में जो हमारे विचारक होते हैं, दार्शनिक होते हैं, संत होते हैं, महापुरूष होते हैं उन्होंने हमारे को अच्छी सल हर समय देने का प्रयास किया है यह पाप, हम वर्तमार में देखते हैं कि हम यही कहते हैं कि पाप बढ़ बढ़ रहा है दिन बदिन बढ़ता जा रहा है उसी तरह अपराद क्योंकि वरतमान समय में ज्यादा अपराद बढ़ रहा है दुश कर्मों से मानो जाती को मुक्ति दिलाना है परंतों विडम्बना यह है कि विश्व में आज भी भारत की बात नहीं कर रहा है तो पूरे विश्व की हम बा रहा है अत्यचार बढ़ रहा है ब्रहस्टचार बढ़ रहा है और पाप के दुश्करमों का बोल बाला दिखाए देता है कि जो हमारे जो भी यहां तक की पूरो परामपार से हम देखते हमारी जो संत महंत हुए है उन्होंने भी यह पाप उन्हें कम करने की कोशिश की मगर उनका जीवन समाप्त हुआ मगर यह कम नहीं हुए वो बढ़ते ही जा रहे हैं। और इसी को लेकर हमारे प्रभाकरजी ने हमारे सामने यह प्रस्तुति करन किया है कि मनुष्य आज भी जाने अंजाने इनी का समर्थक बना हुआ है। तो यह मिटाना है हमें यह दूर करना है जो की पाप बढ़ रहा है अन्याय बढ़ रहा है अपराद बढ़ रहा है उसे कम करना है। समाज में हमारे जो संत रहते हैं महाप्रूश की हम जैन्तिया मनाते हैं। जो संत महांत होकर गए हैं उन्होंने हमें बहुत प्रयास करके बतानी कोशिश की हैं कि ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि अक्सर कहते हैं सच हमेशा सच बोलना चाहिए बगर कभी कबार कुछ लोग जूट का सहारा लेते हैं और वो बताते हैं कि हमेशा सच्चाई की रहों पर चलना चाहिए समाज में संतो और महा पूछों की जहनतियां मनाते हैं जे-जेकार करता है उनके समारगों का निर्मान करवाते हैं परतों उनके विचारों का आचरन में नही लाते है ऐसा क्यू होता है लेखक ने आपने चिंतन के आदार पर इस प्रस्ण का उत्तर खोजने का प्रयास प्रस्तुत निभंद में किया है कभी ने बताया है कि ऐसा क्यों होता है उसके पीछे क्या वजय है उसको ही उन्होंने इस निभंद के माद्यम से प्रस्तुत करने का प्रयास किया है हम इसमें देखेंगे कि कभी हमें क्या बताते हैं आम निभंद के वारे में देखना चाहते हैं आप सभी को पता होगा कि निभंद के चार प्रकार हैं नमबर एक विचारात्मक निभंद विचारात्मक निभंद किस तरह से लिखे जाते हैं तो यह दूरुदर्शन के लाब और हनी यह विचार पुल्वक उसको लिखा जाता है जो दूरुदर्शन से हमें क्या लाब होता है और क्या हनी होती है उसको विचार करके हमें लिखना पड़ता है तो ये विचार अत्मक निबंदभ होता है या टेलीफोन का बढ़ता हुआ प्रवाव हम देखते हैं वरतमान में जो भी व्यक्ति है उसे टेलीफोन का चकसा लगा हुआ है और दिन बदिन उसका प्रवाव बढ़ रहा है आईसे निभंदों को जो लिखना है तो उसे विचार पुरुवक लिखा जाता है तो इस तरह क यह विचार आत्मक निभंद कहा जाता है नंबर दो है वर्नात्मक निभंद कि इसमें वर्नन करके लिखा जाता है जैसे उधारान के दोर पर देखें मेरा भारत कि भाईया इसा निभंद आता है कि मेरा भारत तो इसके बारे में आपको वर्नन करके लिखना होता है कि भार होली का त्यवहार कि उसे वर्नन करके हमें लिखना पड़ता है कि होली किस तरशे होती है। पुरे भारत में मनाई जाती है तो उसका वर्नन करके हमें लिखना होता है। उसके बाद नमबर 3 है विवरनात्मक निभन्ध। मेरी पहली हवाई यात्रा मतलब जब कभी कोई हवाई यात्रा करता है तो उस हवाई यात्रा के बारे में आपको विवरण के साथ प्रस्तुती करंग करना पड़ता है कि भाई कहां से आप हवाई है जहाज पे बैटे कहां उत्रे कितने दिन रहे इसका उसमें डाटा होता है सडक की दुरगटना क्योंकि दिन बदिन हमारे इंदुस्तान में बहुत दुरगटना होती है तो उसका विवरंग करके आप सडक की दुरगटना इसके अंत्रगत लिख सकते है उसके बाद number 4 है कलपनात्मक निभन्द कल्पना करके लिखा जाता है उसे कल्पनात्मक लिभंद कहा जाता है जैसे यदि मैं राष्ट्रबती बन जाओ कि हो सकता है बविश्य की बारे में बात करे कि राष्ट्रबती बन जाओ तो क्या करेगा क्या नहीं उसके बारे में उसमें उस्तुरू जर्चा होती है यदि मैं शिक्षा मंद्री होता तो कलपना करना है हो सकता है मगर कलपना करना में क्या आर्ज है अक्सर कहते हैं ना कि मनुष्यने बड़े बड़े सपने देखना चाहिए सपने पूरे हो ना हो मगर सपना जरूर देखना चाहिए अक्सर कहते हैं हम हिमाले परवत पर चड़ने की अगर कोशिच करें अगर वो सपना रखे तो कम से कब आधे हिमाले तक हम चड़ सकते हैं तो इस तरह से निभंद के चार प्रकार है अगर प्रकार है